जय हिंद दोस्तों, आज आव्यूह का देखेंगे। आव्यूह में एक टॉपिक है प्रारंभिक संक्रियाओं द्वारा आव्यूह का व्युत्क्रम कैसे ज्ञात करते हैं। ठीक है, व्युत्क्रम मतलब ए इनवर्स कैसे ज्ञात करते हैं। जैसे एग्जाम्पल दिया है, प्रारंभिक संक्रियाओं के प्रयोग द्वारा आव्यूह ए बराबर टू थ्री वन फोर का व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। व्युत्क्रम मतलब ए इनवर्स ज्ञात करिए। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे सोल्यूशन में एक प्रारंभिक संक्रियाओं का यह एक समीकरण बनाना पड़ता है। ठीक है, ए बराबर आई ए, हर एक हर एक समीकरण मतलब हर एक आव्यूह में यह बनाना पड़ेगा प्रारंभिक संक्रियाओं का प्रयोग करते हुए। ठीक है, तो प्रारंभिक संक्रियाएं क्या का रूल कहता है, प्रारंभिक संक्रियाएं का रूल होता है। सबसे पहले देखेंगे अगर वन वन बनाएंगे उसके बाद क्या बनाना चाहिए, जीरो आना चाहिए। ठीक है, वन और जीरो हो, उसके बाद यहाँ क्या आना चाहिए, वन, फिर उसके ऊपर जीरो, इस प्रकार बनता है। ठीक, ये सेकेंड आर्डर का है। और थर्ड आर्डर में क्या होता है, सबसे पहले वन बनाओ, वन के नीचे डबल जीरो, ठीक, फिर दूसरे में यहाँ वन बनाओ, वन के नीचे यहाँ जीरो बनाओ, ठीक, उसके बाद थर्ड में यहाँ वन बनाओ, फिर उसके ऊपर यहाँ जीरो जीरो बनाओ, ये दोनों बन जाए तो यहाँ ये जीरो बनाओ। ये होता है प्रारंभिक संक्रियाओं का प्रयोग करके, मतलब आई आई मतलब टू क्रॉस टू का आई कितना है, थ्री क्रॉस थ्री का आर्डर होना चाहिए। ठीक है, तो हम देखते हैं ए बराबर आई ए, ठीक है, आई बराबर ए बराबर आई ए, वैल्यू पुट कर देते हैं। एक बार कितना वैल्यू है, टू थ्री वन फोर, ठीक है, बराबर आई, आई की वैल्यू क्या होती है टू आर्डर में वन जीरो जीरो वन होता है। जितने आर्डर का matrix रहेगा उतने आर्डर का हम आई भी लेते हैं। ठीक है, अगर टू क्रॉस टू का आर्डर का matrix है, तो आई का वैल्यू भी हम क्या लेंगे, टू क्रॉस टू का वैल्यू लेंगे, तो ए लिख देते हैं। ठीक, लास्ट में एक वैल्यू नहीं पुट करेंगे। अब इसमें क्या है, हमें क्या रूल कहा रहा है, प्रारंभिक संक्रियाओं का प्रयोग मतलब रो और कॉलम का प्रयोग करके, ये रो है एक कॉलम है। ठीक है, इसमें देखेंगे अब हमें क्या बनाना है, बनाना क्या है कि इस साइड में जो इस साइड है उसी साइड ए साइड होना चाहिए। वन जीरो जीरो वन, यहाँ वन और जीरो और जीरो वन होना, जो वैल्यू यहाँ चेंज करोगे तो यहाँ भी चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, आ वन जीरो जीरो वन बनाना होगे तो आपका ए इनवर्स निकल आएगा। तो देखेंगे यहाँ फर्स्ट में, फर्स्ट कंपोनेंट में क्या, और टू बराबर यहाँ वन कैसे आएगा, वन लाने के लिए हम क्या करेंगे, रो में या टू से डिवाइड कर दें या इसमें से इसको घटा दें। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम घटा ही देते हैं आर वन, आर वन के स्थान पर क्या कर देते हैं, R one minus R two, एक दो में से एक घटा देंगे तो एक ही बचेगा ना, तो हमें यहाँ सबसे पहले क्या लाना है, एक, तो करते हैं क्या आ जाएगा, दो में से एक गए एक और तीन में से चार गए माइनस एक, सेकेंड में कुछ नहीं कर रहे हैं तो वन फोर, जो लेफ्ट साइड करते हैं वही राइट साइड भी करेंगे। वन में से जीरो घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, वन ही आ जाएगा। जीरो में से वन घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस वन आएगा, जीरो वन, ठीक, ए बराबर हो गया। हाँ, अब देखते हैं अब क्या कर सकते हैं। अब यहाँ वन है तो यहाँ हमें क्या लाना है, जीरो लाना है। तो जीरो खातिर एक से वो इसमें से एक घटा देना, R two, R two minus R one, ठीक। Are to के स्थान पर लिखेंगे, और क्या किस क्रम से लिखेंगे, are to में से आर वन घटा कर लिखेंगे, ठीक है। एक में से एक गए, पहला आर वन वैसे लिख देते हैं, वन माइनस वन, एक में से एक गए जीरो, फोर में से माइनस वन गए माइनस फाइव, नहीं नहीं प्लस फाइव, ओके बराबर। अभी वन माइनस वन लिख लेते हैं, जीरो में से एक घटाएंगे तो क्या आएगा, माइनस वन आएगा। आई एक में से माइनस वन घटाएंगे तो क्या आएगा, तो प्लस टू, ठीक, ए हो गया। अब इसके बाद देखिए वन जीरो बन गया, हमें अब यहाँ क्या लाना है, वन लाना है। वन लाने के लिए क्या करेंगे हम, एक बार फाइव से इसमें डिवाइड करेंगे, इसमें मतलब ये क्या है, are to है, R two equal to one बटे फाइव are to, ठीक है। तो इसमें करने पहले आर वन में कुछ नहीं करे हैं तो इसे लिख देते हैं वन माइनस वन, जीरो में से फाइव से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, जीरो आएगा। अब पाँच में से पाँच से डिवाइड करेंगे तो वन आ जाएगा, बराबर। इसी में पहला आर वन में कुछ नहीं कर रहे हैं तो वन माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन में फाइव से डिवाइड करेंगे तो माइनस वन बटे फाइव हो जाएगा, ये कितना टू बटे फाइव हो जाएगा, ये हो गया, ठीक। अब हमें क्या लाना है देखते हैं, यहाँ वन वन जीरो हो गया तो वह वन है। अब इसके बाद यहाँ यहाँ जीरो हमें बनाना है तो जीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, इसको और इसको जोड़ देंगे ना, तो जोड़ देते हैं आर ओ आर वन, ठीक है, R one equal to R one plus R two, ठीक, छोटा सा कर देते हैं, देखते हैं। अब वन आर वन नहीं, वन में जीरो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, वन ही आएगा, ठीक है। अब माइनस वन में और वन जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। सेकेंड में तो कुछ नहीं है, कर रहे हैं जीरो वन, ठीक, बराबर। आ एक, एक में माइनस वन बटे फाइव जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, देखते हैं वन माइनस वन बटे फाइव, पाँच का नाम पाँच, पाँच में से एक गए चार, मतलब चार बटे फाइव आ गया, ठीक है। अब माइनस वन बटे टू बटे फाइव जोड़ेंगे तो माइनस वन प्लस टू बटे फाइव, पाँच का नाम पाँच, पाँच में से दो की तीन, मतलब थ्री बटे फाइव आ गया, ठीक है। आइए क्या माइनस वन बटे फाइव आए टू बटे फाइव, ये आपका बराबर ए, आई ए इनवर्स बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, या मतलब माइनस आए, ठीक है, माइनस थ्री बटे फाइव, ओके।